2019 के वर्ल्ड कप की फाइनल की टीम में इंग्लैंड, जो कि कप विनर रह चुकी है, और न्यूजीलैंड रनर अप रह चुकी है। तो दोनों टीम के बीच first ODI match world cup का 2023 का आगाज होने वाला है। वीडियो को लास्ट तक बने रहना भाई मेरे, आपको इस वीडियो में सारे अपडेट मिलेंगे, मैच में क्या होने वाला है, मैच में कौन जीतेगा, कौन सी टीम यहाँ पे भारी पड़ने वाली है, किस टीम पे, तो सब कुछ आपको वीडियो देख के समझ आएगा। वीडियो को लास्ट तक बने रहना है। बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे जो कि 5 अक्टूबर थर्सडे को मैच खेला जाएगा 2 पीएम इंडिया स्टैंडर्ड टाइम पे, जो कि Narendra modi stadium अहमदाबाद पे मैच खेला जाएगा ये। और आप लाइव देखना हो हॉट स्टार तो फ्री में दिखाई रहा है, आप स्टार स्पोर्ट पे आप इसका लाइव टेलीकास्ट भी देख सकते हो। भाई मेरे सबसे इंपॉर्टेंट बात, मेरा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पे दिख रहा है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। आपको मैच सेशन चाहिए तो मेरे टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, मैच सेशन से रिलेटेड सारे अपडेट आपको मिलेंगे। और जैसा कि आप जानते हो ओडीआई का फॉर्मेट है वर्ल्ड कप, और जितना मैच नहीं कमाओगे उससे ज्यादा सेशन में कमाओगे, और ये मेरी गारंटी है, मुझसे जरूर कांटेक्ट कर लेना। विक्रम मजेठिया भाई मेरे, मैं बोल रहा हूँ विक्रम मजेठिया प्रिडिक्शन से नाम से मेरा telegram channel है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, जाइए ज्वाइन कीजिए। वहां पे आपको बहुत शानदार काम दिया जाता है, मार्केट से अलग चैलेंज है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ काम दिया जाता है, एक बार काम चेक कीजिए। क्लियर वेदर होने वाला है। और यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों रिकॉर्ड्स की बात करें, हेड टू हेड की बात करें दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले रिकॉर्ड जानना जरूरी है, दोनों टीम के बीच में कितने मैच हुए हैं। न्यूजीलैंड हमेशा इंग्लैंड पे वर्ल्ड कप में भारी पड़ी, 2015 में भी न्यूजीलैंड रनर अप रही, 2019 में भी रनर अप रही, और यहाँ पे जो कि 2023 जैसे बता रहे हैं, जो कि एनालिस्ट, बड़े बड़े एनालिस्ट बता रहे हैं, क्रिकेटर, प्रीवियस क्रिकेटर, कि न्यूजीलैंड यहाँ पे फेवरेट होने वाली है। लेकिन आपको बताएंगे इस वीडियो में पहला मैच में क्या होगा। देखो इक्यानवे में से 44 मैच इंग्लैंड, 44 न्यूजीलैंड, यानी 50-50 का विनिंग परसेंटेज है दोनों टीम का। ओडीआई रिकॉर्ड में 3 टाई रहा है, एक टाई में तो लास्ट दो, 2029 में फाइनल टाई का आपको याद ही होगा, फाइनल टाई में आपको जो कि न्यूजीलैंड हारी थी। और वही अगर recent series, recent series England versus New Zealand का जस्ट सितंबर में हुआ था, जिसमें से 3-1 से इंग्लैंड ने लीड लिया था ओडीआई में। बात करेंगे आईसीसी वर्ल्ड कप में, यानी कि दोनों टीम 10 बार भिड़ चुकी है, 5 इंग्लैंड 5 न्यूजीलैंड ने जीता है। अभी 2019 में, 2019 में दोनों दो मैच हुए थे फाइनल, एक ग्रुप स्टेज का मैच, तो उसमें इंग्लैंड ने जीता। इससे पहले न्यूजीलैंड हमेशा इंग्लैंड बानवे, छियानवे, दो हजार सात, पंद्रह, तिरासी, देख सकते हो कंटिन्यू मैच में यहाँ पे न्यूजीलैंड भारी पड़ी है इंग्लैंड पे। इंग्लैंड की बात करें, इंग्लैंड ने इंग्लैंड बात करें फाइनल जीता था और एक मैच जीता था ग्रुप स्टेज का 119 रन से जीता, काफी ह्यूज मार्जिन से जीती थी। वही बात करेंगे अगर रिसेंट फॉर्म देखने को मिलेगा, इंग्लैंड 4 ओडीआई के सीरीज न्यूजीलैंड से खेल के चार, एक मैच हारने के बाद 3 मैच कंटिन्यू जीती। वही न्यूजीलैंड की बात करें recent series playing 11 player अलग थे, स्क्वाड अलग थे, लेकिन यहाँ पे वो भी सीरीज काउंट ही होगा। और यहाँ पे 3 मैच का सीरीज में 2-1 नो रिजल्ट हुआ, 2 मैच न्यूजीलैंड ने बांग्लादेश के अगेंस्ट जीता।
अब हम बात करेंगे दोस्तों रिसेंट फॉर्म तो आपको रिकॉर्ड देखने को मिला होगा, काफी यहाँ पे न्यूजीलैंड इंग्लैंड का जब भी मैच होता है काफी अच्छा मैच देखने को मिलता है, कलरफुल मैच देखने। हालांकि हॉट फेवरेट इंग्लैंड रहती है, लेकिन न्यूजीलैंड बहुत यहाँ पे कमबैक करती है इस मैच में। जब भी न्यूजीलैंड का मैच होता है काफी कलरफुल मैच देखने को मिलता है। बात करेंगे Narendra modi stadium, पहले मोटेरा स्टेडियम से जाना जाता था, जिसमें से 26 मोटेरा स्टेडियम का अगर रिकॉर्ड देखो 26 में से 14 फर्स्ट बैट 12 सेकंड बैट जीती है। वही Narendra modi stadium में मात्र तीन ओडीआई, वो भी वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट हुआ है, तीन में से दो first bat West Indies versus India का सीरीज हुआ है, दो फर्स्ट बैट और एक सेकेंड बैट। तो न्यू स्टेडियम के बारे में जानो, पुराना क्या था भूल जाओ। 226, 226 यहाँ पे फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर है, 70 मीटर, 70 प्लस मीटर यहाँ पे बाउंड्री रखने का नसीहत दी गई आईसीसी द्वारा, तो 70 मीटर की बाउंड्री मिनिमम हर जगह रहेगी। यहाँ पे दो सौ पैंसठ जो कि हाई स्कोर लगा है और लो स्कोर एक सौ छिहत्तर लगा है। Narendra modi stadium balance pitch के लिए जाना जाता है, यानी इस पिच पे बैटिंग भी अच्छी से होती है, बॉलिंग भी अच्छी लगती, लगती है, तो काफी अच्छा मैच देखने को मिलेगा, स्कोरिंग मैच देखने को मिलेगा। इस पिच पे बाउंस है जो कि पेसर को बहुत हेल्प करता है। बाउंस स्टार्टिंग में आपको यहाँ पे पेसर विकेट लेते हुए नजर आते हैं काफी फर्स्ट इनिंग में। एक्सपेक्टेड स्कोर है 275 प्लस आसानी से इस पिच पे देखने को मिलेगा, बिलो 290 कुछ भी होगा स्कोर चेसेबल होगा। Toss winner second bat, second bat के साथ जाएगा, थोड़ा चेसिंग यहाँ पे अच्छा है, चेसिंग के फेवर में अच्छे मैच होते हैं। ऑल्सो यहाँ पे ड्यू हेल्प करता है बहुत, ड्यू हेल्प की वजह से यहाँ पे जो कि चेसिंग वाली टीम होती है और भी इनको मदद मिल जाता है स्कोर चेस करने में, बैटिंग अच्छा होने लगता है। team news की बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे इंग्लैंड के जस बटलर स्क्वाड के लिए हैरी ब्रुक जो कि जेसन रॉय को रिप्लेस किए हैं, अब कोई इंजरी जेसन रॉय फॉर्म में नहीं थे इसलिए हैरी ब्रुक को लाना पड़ा और कोई इंजरी अपडेट नहीं है। वही न्यूजीलैंड की बात करेंगे, न्यूजीलैंड काफी इंजरी से जूझ रही है, इनके कैप्टन ही केन विलियमसन इंजर्ड है, जो कि अगर अभी तो देखो अभी जो कि प्रैक्टिस मैच मतलब वार्म अप मैचेस चल रहे हैं, केन विलियमसन बैटिंग करते हुए दिख रहे हैं, लेकिन रिटायर हर्ट होकर चले जा रहे हैं, यानी इनको खेलने में दिक्कत हो रही है। लेकिन ये यहाँ पे इनको पूरा मतलब समझो कि 100 ओवर 50 ओवर तो फील्ड पे रहना पड़ेगा और 50 ओवर में आपको जितना देर बैटिंग करते हो उतना देर तो केन विलियमसन मुझे जहां लगता है अगर फिट रहते हैं, फुली फिट रहते हैं तभी यहाँ पे आएंगे, नहीं तो उनके अब्सेंस में यहाँ पे टॉम लैथम स्क्वाड को लीड करेंगे, टीम साउदी भी इंजर्ड है। अब playing 11 देखने को मिलेगा इंग्लैंड की तरफ से Jonny Bairstow, David Malan, Joe Root, Ben Stokes, Jos Buttler, Liam Livingstone, Moeen Ali, Sam Curran, Chris Woakes, David Willey, Mark Wood, Adil Rashid या गस एटकिंसन, रीस टॉपली, तीनों में से एक प्लेयर 11 में आपको देखने को मिलेगा। हैरी ब्रुक को भी मौका मिल सकता है, लेकिन यहाँ पे जो कि आपको इंग्लैंड वर्सेस न्यूजीलैंड का रिसेंट सीरीज हुआ था वो जॉनी बेयरस्टो और डेविड मलान, हैरी ब्रुक ओपनिंग करने में फेल हुए थे, तो जॉनी बेयरस्टो और डेविड मलान को ओपनिंग कराते हुए टीम नजर आई थी। बाकी playing 11 ये आपको आ, दिख रहा है सीक्वेंस में, यही आपको बैटिंग करते हुए लाइनअप भी रहेगा।
टीम तो यहाँ पे इंग्लैंड काफी स्ट्रॉन्ग दिख रही है और हॉट फेवरेट भी दिख रही है, लेकिन यहाँ पे अभी तीन वर्ल्ड कप का रिकॉर्ड है। होस्ट होस्ट टीम ने यहाँ पे जो कि कप जीतते हुए नजर आई है, जैसा कि उन इंडिया ने जीता था, उसके बाद पंद्रह में ऑस्ट्रेलिया ने जीता था, ऑस्ट्रेलिया में हुआ था, आ, उसके बाद उन्नीस में इंग्लैंड ने जीता था। तो देख सकते हो होस्ट टीम जो कि इंडिया है काफी यहाँ पे देखने को मिलेगा अच्छा करते हुए टीम। न्यूजीलैंड की बात करें, Devon Conway, Will Young, Daryl Mitchell, Tom Latham, Glenn Phillips, Mark Chapman, Jimmy Neesham, Rachin Ravindra, Mitchell Santner, Matt Henry, Lockie Ferguson, Ish Sodhi, Trent Boult, ये playing 11 में आपको देखने को मिलेंगे। और न्यूजीलैंड की टीम भी यहाँ पे ऑन पेपर डेप्थ में बैटिंग लेके चल रही है, देख सकते हो Mitchell Santner match player number सात आठ तक यहाँ पे बैटिंग करते हुए नजर आ रहा है। हालांकि इंग्लैंड बैटिंग डेप्थ में बहुत अच्छा है, इंग्लैंड का बहुत अच्छा है न्यूजीलैंड के कंपेयर में। अब फैंटेसी पिक लेते हो तो कौन सी टीम आपको पिक करके चलना है, कौन सी टीम को आपको मतलब छोड़ के चलना है, कौन से प्लेयर को। तो प्लेयर आप जैसा कि देख सकते हो इंग्लैंड के Buttler, Bairstow, Ben Stokes, Ben Stokes बहुत दिन रिटायरमेंट लेने के बाद फिर से वापसी हुई है वर्ल्ड कप के लिए, डेविड मलान, मार्क वुड। यहाँ पे Devon Conway, Mitchell Santner, James Neesham, Trent Boult, Rachin Ravindra. Pacer bowler को ज्यादा पिक करना, पेसर बॉलर यहाँ पे विकेट लेते हुए अच्छा नजर नजर आएंगे। बाकी फैंटेसी टीम आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, Buttler, Bairstow, Devon Conway, Ben Stokes, David Malan, Mitchell Santner, James Neesham, Moeen Ali और रचिन रविंद्र, ट्रेंट बोल्ट, मार्क। अभी रिसेंट सीरीज हुआ था न्यूजीलैंड का सीरीज इंग्लैंड का, जिसमें आपको यहाँ पे डेविड मलान हाईएस्ट स्कोरर दिखे थे और यहाँ पे मोइन अली भी हाईएस्ट विकेट टेकर थे इंग्लैंड की तरफ से, और ट्रेंट बोल्ट अच्छे विकेट टेकर थे, इन्होंने अच्छा विकेट लिया था न्यूजीलैंड इंग्लैंड के सीरीज में, और Ben Stokes second highest scorer थे। तो काफी यहाँ पे बेन स्टोक्स भी डोमिनेट करे, इसलिए मैं कैप्टन बनाया हूँ बेन स्टोक्स को। Vice captain Trent Boult, Trent Boult जो कि इस पिच पे काफी हेल्प मिलेगा। ध्यान मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको दिख रहा है, किसी प्रकार का डाउट हो, कुछ भी जानना हो, पूछना हो, मुझसे कॉन्टेक्ट कर लीजिएगा। और वीडियो अच्छा तो लाइक कीजिएगा, टेलीग्राम मस्ट ज्वाइन कीजिए, फ्री आपको वहां पे मिलेगा फ्री अपडेट के लिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।